हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। देखिए, बात करेंगे यूपी बीएड एंट्रेंस 2019। देखिए, आज 16 जून है और आज की क्या-क्या आपके लिए आवश्यक सूचनाएँ हैं, क्या लेटेस्ट अपडेट है, तो चलिए देख लेते हैं। देखिए, पहले बात करेंगे हम Round 2nd में अब तक कुल कितने रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं, ठीक है, कुल कितने रजिस्ट्रेशन अब तक हो चुके हैं ये बात करने वाले हैं। और यहाँ पर ये जानेंगे कि Round 1st में कुलआवंटित सीटें कितनी हो चुकी हैं, ठीक है, Round 1st में कुल कितनी सीटें आवंटित हो चुकी हैं, ठीक है। वहीं बात करेंगे कॉलेज आवंटन पत्र डाउनलोड होना शुरू हो गए हैं, ठीक है, तो कैसे डाउनलोड करना है। और बात करने वाले हैं कुल कितने अभ्यर्थियों की फीस फंसी है, ठीक है, इसका भी डेटा मुझे मिला है उसी लेटेस्ट अपडेट में। तो इसमें ये दिया गया है कि कुल कितने अभ्यर्थियों की फ़ीस फंसी है, तो ये भी आपको जानने को मिलेगा। तो दोस्तों, अगर लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे से अभी तक नहीं जुड़े हो आप, तो नीचे रेड कलर की आपको सब्सक्राइब बटन दिख रही है, उसको दबा लीजिए और बगल में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट बीएड से जुड़ी हर जानकारी समय से मिलती रहे। और ध्यान दीजिए कि जिन लोगों की फ़ीस फंसी हुई है वो परेशान ना हो, अभी बताने वाला हूँ कैसे क्या आपकी फ़ीस, जो फ़ीस फंसी है वो कैसे क्या आपकी फ़ीस पे हो जाएगी, आपकी आईडी पे शो हो जाएगी, जो आगे का रुका हुआ प्रोसेस है वो भी सब कंप्लीट हो जाएगा। और जो लोग कॉलेज आवंटन पत्र डाउनलोड नहीं कर पा रहे वो भी ध्यान दें कि उन्हें कॉलेज आवंटन पत्र कैसे डाउनलोड करना है। और देखिए, कुछ लोग तो डाउनलोड कर ले रहे होंगे क्योंकि उनका आवंटन पत्र जारी हो गया है, ठीक है, और जिनका नहीं हुआ है तो वो भी परेशान ना हो। मैं बता दूँ कि अगर आप आईडी पे जाते हो, वहाँ पे देखिए, वहाँ पे एक आपको अलग से ही आपका पेज शो हो रहा होगा, ठीक है, ऊपर टैब पे, तो वहाँ पे उसको आप टैप करेंगे और आपका वहाँ पर अलॉटमेंट लेटर दिया होगा कि डाउनलोड करने के लिए, तो वहाँ से आप जाकर जाकर के जैसे आपने स्कोर कार्ड अपना डाउनलोड किया वैसे ही आपको अपना अलॉटमेंट भी डाउनलोड करना है, ठीक है, अलॉटमेंट लेटर। तो कुछ लोग नहीं डाउनलोड कर पा रहे होंगे और या कुछ लोगों का अभी जारी नहीं किया गया होगा कॉलेज की तरफ से, ठीक है, तो वो लोग परेशान ना हो, ठीक है। चलिए देखेंगे अपडेट क्या है। और फटाफट दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। देखिए, मैं देख रहा हूँ कि आप लोग लाइक बहुत कम करते हो, ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ। देखिए, हाँ, कई लोगों ने ऐसा भी कमेंट किया कि आप लाइक और शेयर के लिए बोलते हैं। देखिए, लाइक और शेयर के लिए मैं इसलिए बोलता हूँ कि शेयर आप लोग करोगे अपने दोस्तों को, जो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ तो उस मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें, जिससे कि उनको भी जानकारी मिल सके जो परेशान हैं। और लाइक के लिए इसलिए बोलता हूँ कि जो मेहनत कर रहा हूँ तो आप लोग रिस्पॉन्स दें मुझे कि नहीं, हाँ हमें वीडियो समझ आ रही है, हाँ हमारी ये समस्या है, तो आप लोग कमेंट करके ही बता सकते हो, ठीक है। और बाकी थोड़ा सा मुझे भी लगना चाहिए ना कि हाँ वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करके आप लोग बताएँ, ठीक है, अपना भी हमें इनपुट देते रहें, ठीक है। देखिए, यहाँ पर पहले तो बात करेंगे बीएड दूसरे दौर की जो काउंसलिंग है वो समाप्त हो गई है और उसमें कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं। तो कुल यहाँ पर आप देखेंगे कि एक लाख, एक लाख पाँच हज़ार पंजीकरण कुल हो चुके हैं, ठीक है।
दूसरे दौर की काउंसलिंग में एक लाख पाँच हज़ार कुल रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं, ठीक है। वहीं बात करेंगे जो पहले चरण के कैंडिडेट थे, यानी पहले चरण के छप्पन हज़ार अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित कर दिया गया है, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए कि दो लाख कुल सीटें थी, जिसमें से छप्पन हज़ार अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित हो गया है। इसमें से अभी कुछ छात्र बचे हुए हैं जिनकी फ़ीस अभी सबमिट पूरी तरह से नहीं हो पाई है, मतलब इनके अकाउंट से कट गई है, अकाउंट से कटने के बाद में वहाँ तक पहुँची नहीं, अपडेट नहीं हुई है, इनकी आईडी पे अपडेट नहीं हुई है, ठीक है। तो वो लोग परेशान है अभी, तो उनका भी यहाँ पर प्रॉब्लम रिसॉल्व हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पर डिटेल में जान लेते हैं क्या है समस्या, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बात करेंगे बीएड में दूसरे दौर की काउंसलिंग के लिए शनिवार रात 10 बजे तक, शनिवार रात यानी कल की डेट पे 15 जून को रात 10 बजे तक एक लाख पाँच हज़ार अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया। इसके साथ ही पहले चरण के छप्पन हज़ार अभ्यर्थियों को फीस जमा करने के बाद कॉलेज आवंटित कर दिया गया। इंटरनेट की गड़बड़ी के चलते कुछ छात्रों की फीस फंसी है, उनका कॉलेज आवंटन जो है वो रविवार को हो जाएगा, ठीक है। तो ये मत समझिए कि लास्ट डेट निकल गई है, आपकी फ़ीस अब नहीं पहुंचेगी, आपका काम नहीं होगा, आपको कॉलेज नहीं, नहीं आवंटित किया जाएगा, आप परेशान, ठीक है। तो इसमें साफ साफ देखिए बोल दिया गया कि रविवार को उनका भी कॉलेज आवंटित हो जाएगा, ठीक है। वही बात करेंगे आगे हम। बीएड में दूसरे चरण की काउंसलिंग का शनिवार को अंतिम दिन था और जो दोस्तों दूसरे चरण में छूट गए हैं वो कैसे काउंसलिंग कराएंगे, वो रजिस्ट्रेशन कैसे कराएंगे, वो भी बताने वाला हूँ। आगे की देख लें, पहले पूरी डिटेल पढ़ लें। तेरह जून को शुरू हुई काउंसलिंग में शनिवार रात दस बजे तक इतने आ, मतलब एक लाख पाँच हज़ार अभ्यर्थियों ने अपना पंजीकरण कराया। पंजीकरण की प्रक्रिया शनिवार रात बारह बजे तक जारी रही। इसके बाद ये छात्र छात्राएं आगे की प्रक्रिया पूरी करेंगे, ठीक है। तो आगे की प्रक्रिया कुछ लोगों में देखिए कॉलेज प्रेफरेंस का ऑप्शन शो हो रहा है, कुछ के में नहीं हो रहा है। तो आपने अगर एक बार रजिस्ट्रेशन किया और आपने लॉग आउट नहीं किया है, लॉग आउट करके लॉग इन करिए, आपका एक ऑप्शन और ऐड हो जाएगा कॉलेज प्रेफरेंस को लेकर के, कॉलेज फिलिंग को लेकर के, वहाँ से आप अपना कॉलेज प्रेफरेंस चूज़ करेंगे, ठीक है, जो भी आपको कॉलेज चूज़ करना है। तो इसको आप री लॉग इन कर लिया करें, ठीक है। अगर आपने एक बार ओपन किया उसके बाद में आप उस वहीं से देख रहे हो कि हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया है, अब आगे कोई प्रोसेस नहीं हो रहा है, तो ये देखिए ऐसा होता है कि जब आप उसको मतलब इनके पोर्टल पे ऐसा है कि जब आप उसको री लॉग इन करते हैं तो आपका वो ऑप्शन आ जाता है, आपकी आईडी अपडेट हो जाती है, ठीक है। इसके बाद ये छात्र छात्राएं आगे की प्रक्रिया पूरी करेंगे। वहीं पहले चरण की काउंसलिंग और फीस जमा होने के बाद शनिवार को छप्पन हज़ार छात्र छात्राओं को कॉलेज भी आवंटित कर दिया गया। हालांकि पहले यह कॉलेज 19 जून को आवंटित किए जाने थे। अब ये समझ लीजिए कि 19 जून को कॉलेज आवंटित किए जाने थे, लेकिन इससे पहले ही कॉलेज आवंटन पत्र जो है वो जो भी कॉलेज आवंटित हुआ है वो उनका पत्र अलॉटमेंट लेटर जारी कर दिया गया, ठीक है। तो इन छात्र छात्राओं ने अपने कॉलेज आवंटन पत्र को डाउनलोड करना शुरू कर दिया है। तो मैंने बताया कि आप जब लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद में एक आपका अलॉट डाउनलोड अलॉटमेंट लेटर करके एक टैब वहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है, जहाँ पर आपका आ, दिया गया है एप्लीकेंट डिटेल है, ठीक है, और ये सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। वहाँ पे एक टैब आपका और ओपन हो जाएगा, वहाँ से आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। आगे हम यहाँ पर देखिए बात करेंगे जिनकी फ़ीस फंसी है, तो फ़ीस फंसने का नहीं थम रहा सिलसिला, ठीक है, क्योंकि इंटरनेट की गड़बड़ी बोल रहे हैं, तो ऐसा नहीं है इंटरनेट की गड़बड़ी, इनकी साइड पे ही गड़बड़ी है, ठीक है। इंटरनेट की गड़बड़ी के चलते तमाम छात्रों की गड़बड़ी ये है कि कहीं इंटरनेट अच्छा है, कहीं सुविधाएं अच्छी नहीं है, इस वजह से फ़ीस फंस जा रही है। तमाम छात्रों की फ़ीस फंस रही है। बृहस्पतिवार को 1600 और देखिए बृहस्पतिवार को 1600 मैंने अपडेट पहले दी थी, दी हुई थी कि 1600 की अभी फ़ीस फंसी हुई है। अब 1600 और 1600 की तो फंसी हुई है, और शुक्रवार को जो 4500 अभ्यर्थी हैं इनकी भी फ़ीस फंसी है। यानी टोटल यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर इकसठ सौ लोगों की फ़ीस फंस गई है, ठीक है। तो आप लोग परेशान ना हो, मानता हूँ कि 24 आवर से भी ज़्यादा हो गया है, फ़ीस फंसी हुई है। अब बात करेंगे ऑनलाइन ट्रांसफ़र के दौरान इन छात्रों की फ़ीस खाते से कट गई, लेकिन कॉलेज के खाते में नहीं हुई जमा, ठीक है, नहीं पहुंची है। इस समस्या को हल करने में 24 घंटे का समय लग रहा है। इसके चलते शनिवार को भी तमाम छात्र छात्राएं विश्वविद्यालय में भटकते रहे, ठीक है। मतलब जिनकी जमा नहीं होती है तो वो विश्वविद्यालय पहुंच रहे हैं, अच्छी बात है। देखिए आपका पैसा लग रहा है, आप पहुंचोगे ही पहुंचोगे भाई। चालीस हज़ार इकतालीस हज़ार जमा कर रहे हो और छियालीस हज़ार जमा कर रहे हो, इससे ज़्यादा भी जमा कर रहे हो, तो बिल्कुल पहुंचना बनता है भाई, पैसा दे रहे हो, कोई फ्री में थोड़ा नहीं करवा रहे हो, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए भटकते रहे। बीएड प्रवेश परीक्षा के राज्य समन्वयक जो प्रोफेसर बी आर कुकरेती हैं, इन्होंने बताया कि शनिवार को जिन छात्र जिन अभ्यर्थियों की फीस फंसी है वह रविवार को ठीक हो जाएगी। ज़्यादा राशि होने के चलते बैंक की जो क्रॉस चेकिंग है वो प्रक्रिया चल रही। देखिए पूरी पूरी फीस सबमिट करवा ले रहे हैं, ऑनलाइन ही करवा ले रहे हैं, मतलब आपको कॉलेज में नहीं जमा करना है। जो फीस मतलब बकाया राशि है, जो पाँच हज़ार देखिए आपकी एडवांस फीस थी, उसके बाद में जो बकाया राशि है, अगर कॉलेज आपका आवंटित हो जाता है, आपको कॉलेज मिल जाता है, तो आपको जो बकाया राशि है, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, वो आपको पे कर देनी है ऑनलाइन, ठीक है। तो फ़ी जब इतना इतना पैसा है दोस्तों, जब अकाउंट में ट्रांसफ़र होकर के आएगा तो उसमें देखिए क्रॉस चेकिंग लग जाती है। तो वही बोला गया है, बैंक की क्रॉस चेकिंग प्रक्रिया में समय लगने के चलते इसमें 24 घंटे तक लग रहे हैं, ठीक है।
हाँ तो दोस्तों ये सारी समस्याएं आ रही हैं और बाकी जो राउंड फ़र्स्ट और राउंड सेकंड में छूट गए हैं अभ्यर्थी और अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए हैं और काउंसलिंग की प्रक्रिया उन, उन्हें भी करनी है, नहीं करा पाए हैं, तो पूल काउंसलिंग दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी। पूल काउंसलिंग वो करा सकते हैं। पूल काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन जैसे पूरा प्रोसेस वही होगा, रजिस्ट्रेशन कराना होगा, रजिस्ट्रेशन के बाद में उनका भी चॉइस फिलिंग होगा कॉलेज प्रेफरेंस को लेकर के, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो। देखिए ये इनका द्वितीय चरण भी कंप्लीट हो गया है और इनके भी अलॉटमेंट अब तो इन्हें, हाँ आप लोग ये ध्यान दें कि द्वितीय चरण वाले देखिए इनका रजिस्ट्रेशन तो हो गया है। अब जिनका जिनका रजिस्ट्रेशन हो हो चुका है, जिन लोगों ने कॉलेज प्रेफरेंस नहीं दिया है तो कॉलेज प्रेफरेंस दे सकते हैं, वहाँ पे ऑप्शन कॉलेज प्रेफरेंस को लेकर के ऐड हो जाएगा टैब पे, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स थी आपकी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। मिलते रहे वीडियो में, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि सभी का रिप्लाई दे पाऊँ, ठीक है। धन्यवाद।